नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आज फिर से आप सभी का अपने हिंदी की कक्षा में स्वागत करती हूँ। प्यारे बच्चों, प्रार्थना और ध्यान इंसान के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं, क्योंकि प्रार्थना में भगवान आपकी बात सुनते हैं और ध्यान में आप भगवान की बात सुनते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको इस वीडियो में आपकी व्याकरण पुस्तिका का एक महत्वपूर्ण विषय विशेषण करवाने जा रही हूँ। हम इस वीडियो में विशेषण की परिभाषा, भेद और उदाहरण करेंगे। विशेषण की परिभाषा, जैसा कि आप पिछली कक्षाओं में पढ़ते ही आ रहे हो कि जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। जैसे अच्छा लड़का, काली गाय। लड़का क्या है? अच्छा है। अच्छाई उसकी क्या है? विशेषता है। काली गाय, गाय है लेकिन कौन से रंग की है? काली है। तो काली उसकी क्या बनेगी? गाय की विशेषता। विशेषण के चार भेद होते हैं। विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार। गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। सबसे पहले हम करेंगे गुणवाचक विशेषण। प्यारे बच्चों, जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम के गुण दोष का पता चले उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे अच्छा, बुरा, छोटा, बड़ा, पतला, मोटा। या फिर जो शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, रंग, आकार, अवस्था, स्थिति, स्वभाव, दशा, दिशा आदि का बोध कराए गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिमाणवाचक विशेषण, वह विशेषण जो अपने विशेष्यों की निश्चित या अनिश्चित मात्रा का बोध कराए परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। या फिर इसकी परिभाषा हम इस तरह से भी करेंगे कि जिस शब्द के द्वारा किसी वस्तु के नाप तोल का बोध हो, किसका बोध हो? नाप तोल का बोध हो, उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे एक लीटर, पाँच किलो, दस लीटर, दस मीटर, थोड़ा कुछ इत्यादि। और परिमाणवाचक विशेषण को आगे दो भागों में बांटा गया है, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण और अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। बच्चों, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण क्या होता है? जिस शब्द के द्वारा हमें निश्चित नाप तोल का पता चले, उसे हम निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे चार मीटर कपड़ा कपड़ा है कितने मीटर है? चार मीटर। दो किलो दूध, इसके बारे में हम निश्चित हैं कि दूध है कितना है, दो किलो है। अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण, इसमें क्या होता है कि हमें जिस शब्द द्वारा निश्चित नाप तोल का पता ना चले, जहाँ नाप तोल या माप अनिश्चित हो, ठीक है, हमें डाउट हो, तो उसे हम कहते हैं अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जैसे थोड़ा पानी, कई तोले चांदी, कुछ कपड़ा इत्यादि। संख्यावाचक विशेषण, संख्या क्या होती है? गिनती का बोध हो जिसमें। कहता है संख्या संबंधी विशेषता बताने वाले शब्दों को संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। या जिस शब्द के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का पता चले उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे तीन, चार, पाँच, आठ इत्यादि। इसको भी आगे दो भागों में बांटा गया है, निश्चित संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण क्या है? जिस शब्द के द्वारा हमें निश्चित संख्या का पता चले। जैसे पांच लड़के, लड़के हैं कितने हैं? पांच। दस लड़कियां, लड़कियां हैं कितनी हैं वो? दस हैं। हम उसके बारे में निश्चिंत हैं, ठीक है, निश्चित हैं हम कि लड़कियां हैं दस हैं वो, ठीक है। और अनिश्चित संख्यावाचक क्या होगा? जिसके बारे में हमें, जिसकी संख्या के बारे में हमें निश्चित पता ना हो। जैसे बहुत से आदमी, सभी लड़के, सैकड़ों आम। ओके, सबसे लास्ट में हम करेंगे विशेषण का भेद जो है वो है सार्वनामिक विशेषण, जहाँ हमें इसे, इसे हम संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं। इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार से रहेगी। वह सर्वनाम शब्द जो संज्ञा शब्द से पहले आकर उसकी विशेषता बताते हैं सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। या जिस शब्द के द्वारा किसी तरह के संकेत का पता चले, क्योंकि इसको संकेतवाचक विशेषण भी बोलते हैं ना, ठीक है, उसे हम संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे वह लड़का, कोई आदमी, जो पुस्तक, कुछ रुपए, संकेत के बारे में पता चले, या फिर कितने प्रश्न हल करने हैं। प्यारे बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ आया होगा। एक नए पाठ के साथ हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।